तो देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये जो है बाउंस हो रहा है। तो इसको एक ऐसे कंटेनर में लगाना होगा, मतलब एक एनक्लोजर में, जहाँ पर बिल्कुल एयर टाइट हो, तभी ये जाकर काम करेगा। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सिद्धार्थ और Sid Creative Ideas के इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम एक Passive Radiator बनाएंगे जिसको कि आप ब्लूटूथ स्पीकर में यूज कर सकते हो और इसके साथ साथ आप इसके ज़रिए जो स्पीकर का सस्पेंशन रहता है वो भी कैसे बनाते हैं वो भी जान लोगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसको बनाने के लिए दोस्तों हमें इस टाइप के Foam sheet की ज़रूरत है। ये आपको स्टेशनरी शॉप पर मिल जाएगा। ये दस रुपये का एक सीट आता है, तो हर कलर का मिल जाता है और उसका जो मोटाई है आप देख सकते हो। असल में ये एक स्पॉन्ज पेपर है, तो जिसको कि क्राफ्ट में यूज किया जाता है। तो जिसमें जहाँ पर क्राफ्ट का सामान मिलता है वहाँ पर ये आसानी से मिल जाता है। तो मैंने एक पीस इसमें कट किया है और देख सकते हैं उसका प्रॉपर्टी आप पास से, तो ये स्पंज ही है। तो इसका जो थिकनेस है थोड़ा सा ज़्यादा है, तो हमें उसको थोड़ा सा मुलायम और उसको फ्लेक्सिबल बनाना है। तो इसके लिए मैं आयरन जो इस्त्री होता है घर में, उसी से उसको थोड़ा सा ऐसे प्रेस करूँगा, जिसको करने से ये थोड़ा सा मतलब सॉफ्ट हो जाएगा और उसका जो थिकनेस है कम हो जाएगा। तो ये कुछ टाइम हमें करना होगा, तभी जाकर ये परफेक्ट बनेगा। और इसमें दोस्तों छोटे-छोटे होल्स भी रहते हैं, तो उसको क्या कैसे हम बंद कर सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो पहले ऐसा हम कर लेते हैं।
I don't wanna fall in love.
तो हमारा जो काम है हो चुका है और काफ़ी हद तक ये पतला हो चुका है। तो अब हमें इसमें पेंट करना है। तो पेंट करने का जो मेन जो कारण है वो यही है कि उसका जो होल है वो बंद हो जाए और ये देखने के लिए भी अच्छा हो, ब्लैक कलर का बने, जिससे कि आपको जो रेडिएटर रहता है Passive Radiator, उसका कलर भी इसमें मिल जाए। अगर आप ब्लैक कलर का स्पंज यूज करेंगे तो उसमें भी आपको कलर या फिर कोई भी एक्स्ट्रा glue का यूज करना पड़ेगा। तो हमारा पेंट हो चुका है और उसका होल बंद हो चुका है। तो अभी हमें इसको हीट करना है। तो मैंने एक साइड ही पेंट किया है, तो हीट गन के ज़रिए इसको हीट करेंगे। आपके पास अगर नहीं है तो आप हेयर ड्रायर का भी यूज कर सकते हैं। तो हीट करने से उसका जो थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाता है। और हमने एक फर्मा बनाया है, उस फर्मे में अभी हम उसको डाल देंगे। तो Passive Radiator जितना साइज का रहेगा उसी हिसाब से उसका जो फर्मा है वो है। तो जो फर्मा है कैसे बनाना है मैंने एक वीडियो उसके ऊपर पहले ही बनाया है, तो देख सकते हैं बहुत ही कमाल के तरीके से ये जो है Passive Radiator बनकर तैयार हो चुका है। तो इसी बात पर दोस्तों वीडियो को लाइक अभी से कर लीजिए। तो ये जो फर्मे की बात चल रही थी, ये फर्मा बनाना मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो में दिखाया है, जो मेरा एक पुराना वीडियो है, उसका लिंक मैं दे दूंगा और यहाँ पर थोड़ा सा उसका जो क्लिप है वो आप देख लीजिए।
तो मैंने पहले कपड़े के मदद से बनाया था, तो जो स्पीकर का सस्पेंशन है, तो यहाँ पर सिर्फ आपको सर्कल ड्रॉ कर लेना है और जो केबल वायर आता है डीटीएच का, उसको यूज करके यहाँ पर आपको उसी जो ड्रॉ के हिसाब से उसको चिपकाना है इंस्टेंट glue के द्वारा। और इस तरह से एक साइड बनाना है और दूसरे साइड का भी बनाना है, जिससे कि एक फ्रेम टाइप का बन जाता है। और इस पर आप बहुत ही अच्छे तरीके से जो सस्पेंशन या फिर आप Passive Radiator कहें वो भी आप आराम से बना सकते हैं। तो आप ये जो क्लिप है थोड़ा सा देख लीजिए।
I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love, fall in love, fall in love, fall in love, fall in
तो दोनों साइड का जो हिस्सा है वो बन चुका है। जो दूसरा साइड है कुछ इस तरह सा होगा, जो कि इसके अंदर जो पहले वाला पीस है वो फिट होना चाहिए। तो उसी टेक्निक का यूज करके मैंने Passive Radiator को भी बनाया है और जो Passive Radiator का शेप है वो सर्कुलर नहीं है यहाँ पर। तो ज़्यादा एक्स्ट्रा जो फॉर्म है उसको काट कर निकाल लेंगे और थोड़ा-थोड़ा साइड से छोड़ना भी है, क्योंकि यहाँ पर हमें उसका जो फ्रेम वगैरह लगाने के लिए थोड़ा सा स्पेस चाहिए। तो अच्छे से उसको काट लेते हैं जिसको कि फिनिशिंग काफ़ी अच्छा दिखे। तो ध्यान से काटिएगा क्योंकि बहुत ही मुलायम होता है और एक बार गलत कट जाएगा तो ये कोई भी काम का नहीं रहेगा। तो कटिंग हो चुका है दोस्तों। अभी हमें उसका जो नेक्स्ट स्टेप है वो करेंगे। तो ये बन चुका है और उसको थोड़ा सा वेट देने के लिए हमें यहाँ पर एक aluminum का सीट लिया है और उसको हमें उसका जो, जो शेप है उसके हिसाब से यहाँ पर एक पीस काटेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो सर्कल ड्रॉ करके उसमें लाइन से उसको लगा लिया है और उसको काट लेंगे ध्यान से। काटने के बाद उसको सैंडिंग करके उसके अंदर हमें उसको चिपकाना है। तो Passive Radiator के अंदर एक वेट लगा रहता है जो सेंटर में, तो उसी के ज़रिए वो मतलब, जो बेस है उसको हैंडल करता है। तो ये वेट काफ़ी रहेगा मेरे ख्याल से। अगर ये काम नहीं करता तो हमें और थोड़ा सा वेट डालना पड़ेगा।
I don't wanna fall in I don't wanna.
तो ये पीस बनकर तैयार हो चुका है दोस्तों। उसके ऊपर इसको चिपका देंगे। तो चिपकाने के लिए आपको सिंथेटिक glue का इस्तेमाल करना पड़ेगा। डेंड्राइट का यूज कर रहा हूँ, तो आप कर सकते हैं, फेविबॉन्ड का भी यूज कर सकते हैं, उससे भी हो जाएगा। तो उसको थोड़ा सा देकर यहाँ पर हमें चिपका कर छोड़ देना है। ये थोड़ा सा टाइम लेता है सूखने के लिए।
तो ये हमारा हो चुका है। तो दोस्तों अभी हम वो सूखने के लिए छोड़ दिया है। अब हमें उसका जो साइड का बॉर्डर फ्रेम है वो बनाते हैं। तो बॉर्डर फ्रेम बनाने के लिए उसी के शेप में थोड़ा सा बड़ा करके मैंने sun board को ड्रॉ किया है उसके ऊपर, और sun board four M M का है तो उसी के हिसाब से पहले हम जो ड्रॉ किए हैं उसी के हिसाब से काट लेते हैं।
I don't wanna fall. I just wanna have some fun.
तो ये कट कर निकल चुका है और इसको भी थोड़ा सा हम सैंडिंग कर लेंगे, उसका शेप भी अच्छा बन जाएगा। और उसको यहाँ पर फिर से ड्रॉ करके उसका जो लाइनिंग है वो बनाएंगे और उसको एक फ्रेम टाइप का हमें बनाना है। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पाँच एम एम से छोड़ रहा हूँ इसमें और चारों तरफ इस तरह से ड्रॉ करके जो अंदर का पार्ट है उसको काट कर निकाल लेंगे। तो ये एक टाइप का फ्रेम बनेगा जो कि हमारा Passive Radiator को स्ट्रेंथ देगा। तो इसको हम कहीं पर भी इसको इससे मदद से लगा सकते हैं। तो इसको हमें दो भाग में पहले काटना होगा, काटने के बाद हमें glue से उसके साथ लगा लेंगे। तो कुछ इस टाइप से ये सेट हो रहा है और यहाँ पर मैं फेविकोल का यूज कर रहा हूँ। तो इस साइड का जो यू है वो लगा लेते हैं और दूसरे साइड का भी लगा लेंगे। और जो जगह खाली रहेगा उसमें छोटे-छोटे पीस sun board के काट कर लगा लेंगे। तो ये हमारा फ्रेम बनकर अभी तैयार हो चुका है और सूख भी चुका है। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये जो है बाउंस हो रहा है। तो इसको एक ऐसे कंटेनर में लगाना होगा, मतलब एक एनक्लोजर में, जहाँ पर बिल्कुल एयर टाइट हो, तभी ये जाकर काम करेगा। तो इसके ऊपर भी मैं एक स्पीकर बनाकर दिखाऊंगा, तो वो आने वाले वीडियो में होगा। तो इस वीडियो में सिर्फ मैंने ये दिखाया है और इसके मदद से आप स्पीकर का सस्पेंशन भी बना सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर से करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी तरह के एक इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।